इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपको google pay se paisa transfer करते समय में कुछ इस तरह मैसेज देखने को मिल रहा है, यानी कि आपका google pay se paisa transfer nahi ho raha hai, तो आप इस मैसेज को कैसे सही कर सकते हैं, यानी कि आप किस तरह से google pay से आप पैसा transfer कर सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट तो आप इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आने पर लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, हम google pay ऐप ओपन किए हैं। चलिए हम किसी को पैसा transfer करके हम आपको दिखा देना चाहते हैं कि हमें बार-बार मैसेज देखने को क्या मिलता है। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं, हम किसी एक आदमी को सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद नीचे में हम पे पर करेंगे क्लिक। यहाँ पर हमें जितना भी पैसा transfer करना होता है यहाँ पर हम अपना अमाउंट एंटर करेंगे। इसके बाद सिंपल आपको डन पर करना होता है क्लिक। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पे, सिंपल आपको पे पर करना होता है क्लिक। इसके बाद आपका जो भी यूपीआई पिन है आपको अपना यूपीआई पिन डालना होगा। यूपीआई पिन डालने के बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपल यहाँ पर आपको करना होता है क्लिक। अब इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह मैसेज आपको देखने को मिल सकता है। तो कुछ इस तरह मैसेज आपको बार-बार देखने को मिल रहा होगा। चलिए हम आपको बताते हैं कि आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर बताया जा रहा है your money will be refunded. तो कुछ इस तरह मैसेज आपको बार-बार देखने को मिल रहा होगा। चलिए हम आपको बताते हैं कि आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं नीचे में आपको बैक आना होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको बैक आने के बाद ऊपर में आपको एक प्रोफाइल वाला आइकन देखने को मिलेगा, सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। अब इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बैंक अकाउंट, तो सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। अब इसके बाद आपका जो भी बैंक अकाउंट होगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं हमारा दो दो बैंक अकाउंट यहाँ पर ऐड है। अगर आपका एक ही बैंक अकाउंट होगा तो यहाँ पर आपका एक ही बैंक अकाउंट शो करेगा। तो जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं आपको अपना यहाँ पर बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना होगा, जिस अकाउंट से आपको प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। बैंक अकाउंट को यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे जिस बैंक अकाउंट से आपको प्रॉब्लम देखने को मिल रहा हो। तो जैसे कि हम कोई एक सेलेक्ट करते हैं, तो सामने कुछ इस तरह इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद आपको फिर से बैंक अकाउंट यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा जिससे आपको पैसा transfer करते समय में दिक्कत आ रही है। जैसे कि यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा फॉरगेट यूपीआई पिन, तो सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक, यानी कि आपका जो भी यूपीआई पिन है आपको अपना यूपीआई पिन रीसेट करना होगा। इसके लिए यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा फॉरगेट यूपीआई पिन, सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। अब इसके बाद आपका जो भी डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट नंबर यहाँ पर आपको डालना होगा। इसके बाद आपको अपना एक्सपायरी डेट यहाँ पर आपको डालना होगा, जो भी आपका एटीएम कार्ड यानी कि डेबिट कार्ड का एक्सपायरी डेट है यहाँ पर यहाँ पर आपको अपना डेबिट कार्ड का एक्सपायरी डेट डालना होगा। इसके बाद इसके बाद सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। अब इसके बाद आपका जो भी मोबाइल नंबर बैंक अकाउंट से लिंक होगा उस नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी डालने के बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। अब इसके बाद आपको अपना यूपीआई पिन यहाँ पर सेट करना होगा। आप जो भी अपना यूपीआई पिन आप रखना चाहते हैं आप सेट कर सकते हैं। यूपीआई पिन सेट कर देने के बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पर आपको फिर से कंफर्म यूपीआई पिन डालना होगा। अभी आप अपना यूपीआई पिन अभी आप डालें थे।
यूपीआई पिन डालने के बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। अब इसके बाद आपका जो भी यूपीआई पिन है आपका यूपीआई पिन रीसेट हो जाएगा। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं यूपीआई पिन अपडेट, तो यहाँ पर आपका यूपीआई पिन जो है आपका अपडेट हो चुका है। अब इसके बाद आपको बैक आना होगा। यहाँ पर आप बैक आने के बाद आप किसी को भी आप बहुत ही आसानी से आप पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हम किसी एक आदमी को सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पे, पे पर हम करेंगे क्लिक। यहाँ पर हमें जितना भी पैसा भेजना है यहाँ पर हम अमाउंट डालेंगे। अमाउंट डालने के बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। अब इसके अब इसके बाद आपको अपना बैंक यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पे, सिंपल आपको पे पर करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको अपना यूपीआई पिन यहाँ पर डालना होगा। यूपीआई पिन डालने के बाद नीचे में आपको नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपल यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। पिन डालते ही आपका google pay se paisa transfer हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। तो इस तरह बहुत ही आसानी से किसी को भी आप google pay से आप पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। I hope friends आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं किसी और ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।